Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज की वीडियो में मैं अपना HAIRCARE ROUTINE SHARE करने वाली हूँ। ऐसी कुछ टिप्स शेयर करूँगी जिनसे मुझे काफ़ी चेंजेस मिला है अपने हेयर की क्वालिटी में एंड हेयर फॉल को स्टॉप करने में। So let's get started.
अब हम सब लोग चाहते हैं कि हमारे जो हेयर हैं वो स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बने रहें, लेकिन ये कितनी तेज़ी से बढ़ते हैं और हेल्दी रहते हैं ये डिपेंड करता है हमारी इंटरनल केयर के ऊपर। तो हम बाहर से तो बहुत कुछ लगा लेते हैं जैसे कि हेयर पैक, हेयर मास्क, लेकिन अंदर से हम अपनी केयर करना भूल जाते हैं। तो सबसे पहले आज मैं आपसे वो टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो हमें इंटरनली चेंज करनी है। तो सबसे पहला है eat a balance diet. Good eating promotes healthy hair. हमारे जो हेयर होते हैं वो 90 टू 95% प्रोटीन से बनते हैं और हेल्दी बालों के लिए ज़रूरी है एक राइट अमाउंट ऑफ प्रोटीन। तो ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स आप अपनी डाइट में इंक्लूड करें। वेजिटेबल्स में होता है vitamin A, C, iron, potassium, जो हमारे हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और हमारे हेयर स्कैल्प को भी हेल्दी बनाए रखता है। आप अपनी डाइट में ऐसे फ्रूट्स, नट्स और सीड्स भी ऐड कर सकते हैं। नट्स और सीड्स में होता है प्रोटीन, फैट्स, बायोटीन, जिंक, जो हमारे बालों की थिकनेस को बढ़ाता है और हमारे स्कैल्प को भी हेल्दी बनाए रखता है। या आप चाहो तो ऐसे लड्डू भी बना सकते हो जिन्हें मैंने ड्राई रोस्ट करके बना के रखा है। अब जैसे इंटरनल केयर ज़रूरी है वैसे हाइड्रेट रहना भी। हाइड्रेशन प्रमोट करता है हेयर ग्रोथ को और हेल्प करता है हेयर प्रॉब्लम्स को फाइट करने में। अगर आप अपने आप को डिहाइड्रेट रखेंगे, कम पानी पियेंगे तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, जैसे कि दो मुँहे बाल, बालों में जान नहीं होगी। तो ज़रूरी है वाटर का इंटेक ज़रूर करें। क्या आप रेगुलर Hair Oiling करते हैं? ऑयलिंग हमारे स्कैल्प और हेयर हेल्थ के लिए काफ़ी ज़रूरी है। मैं हमेशा 2-3 हेयर ऑयल को मिक्स करके ही यूज़ करती हूँ। आप अपने टेक्सचर के अकॉर्डिंग कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयलिंग स्कैल्प को हाइड्रेट करता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है एंड स्ट्रेंथन करता है बालों को, रिपेयर करता है एंड प्रिवेंट रखता है हेयर फॉल से। तो मैं तो ऑयल मसाज वीक में 2 बार ज़रूर करती हूँ एंड जेंटली स्कैल्प में मसाज करती हूँ। स्कैल्प में मसाज करने से स्कैल्प का जो ब्लड फ्लो है वो स्टिमुलेट होता है एंड आप अपने बालों के एंड्स में बिल्कुल ऑयल अप्लाई करना ना भूलें, ज़रूर अप्लाई करें। एंड मैं नेक्स्ट डे वॉश करती हूँ, आप चाहो तो 1-2 घंटे के बाद भी वॉश कर सकते हो। तो अब मैं बनाऊंगी कर्ड हनी मास्क, जो आप सबके घर पे ही अवेलेबल है और ये एक एक्सपेंसिव होम रेमेडी भी नहीं है, बिल्कुल नेचुरल होम रेमेडी है और ये इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। कर्ड और हनी बालों को मॉइस्चर और हील करता है और डल और ड्राई बालों को ये ठीक कर देता है और स्कैल्प को भी काफ़ी हद तक क्लीन रखता है। और इसमें मैंने एलोवेरा भी मिक्स किया है। आप चाहो तो Banana, एग भी मिक्स कर सकते हो। ये थोड़ा मेसी प्रोसेस है बट ट्रस्ट मी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एंड इसमें स्कैल्प के साथ साथ आप इसको रूट्स एंड एंड्स में भी अप्लाई करें एंड अच्छी तरीके से मसाज करने के बाद आप इसे एक बन में बांध के रखें। 30 टू 40 मिनट्स हो जाने के बाद आप इसे नॉर्मल वाटर से भी वॉश कर सकते हो या आप चाहो तो Shampoo भी यूज़ कर सकते हो। Shampoo और कंडीशनर आप अपने हेयर टाइप के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, बस ये ध्यान रखें कि उसमें कोई हार्मफुल कंटेंट ना हो।
अब Shampoo करते टाइम कई बार गलती लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट Shampoo यूज़ करते हैं। यही सबसे बड़ी मिस्टेक है। आपको Shampoo को हमेशा एक मग में पानी से डाइल्यूट करके ही यूज़ करना है। ये सिंपल ट्रिक आपको हेल्प करेगी प्रोडक्ट को हेयर और स्कैल्प में बिल्डअप होने से। अब जब भी Shampoo कर रहे हो तो बिल्कुल जेंटल तरीके से आपको मसाज करना है, हार्श तरीके से बिल्कुल भी नहीं, जिससे आपके बाल उलझेंगे नहीं एंड डैमेज भी नहीं होंगे। अब Shampoo करने के बाद बारी आती है कंडीशनर की। Shampoo हमारे स्कैल्प के लिए होता है एंड कंडीशनर हमारी लेंथ के लिए। ये काफ़ी लोगों को पता नहीं होता है। कंडीशनर यूज़ करने से पहले आप अपने बालों को ऐसे पैट ड्राई कर लें जिससे सारा पानी निकल जाए। एंड कंडीशनर अप्लाई करने का सही तरीका यही है कि आप इसे मिड लेंथ से एंड की तरफ लगाएं, ना कि स्कैल्प में लगाएं। कई लोग स्कैल्प में लगाते हैं तो उनका स्कैल्प काफ़ी फ्लैट एंड ग्रीसी हो जाता है। एक से दो मिनट रखने के बाद कंडीशनर को आप अच्छे से वॉश कर लें।
अब कई लोग बालों को सुखाते टाइम भी गलती करते हैं, एक नॉर्मल टॉवल का यूज़ करते हैं जिनसे उनके बाल डैमेज हो जाते हैं एंड फ्रीजीनेस बढ़ जाती है। तो आपको कभी भी माइक्रोफाइबर टॉवल का यूज़ करना है एंड कॉटन टॉवल का यूज़ करना है, नॉर्मल टॉवल का यूज़ नहीं करना है, जिससे आपका फ्रिज भी कंट्रोल होगा एंड नॉर्मल बाल जल्दी सूख भी जाएंगे।
गीले बालों में कोम बिल्कुल भी ना करें क्योंकि गीले बाल वीक होते हैं और ब्रश करने से हमारे बाल डैमेज एंड हेयर फॉल भी हो सकता है। तो इसे अच्छे तरीके से सूखने दें, उसके बाद ही ब्रश करें। Shampoo यूज़ करने के बाद मैं सीरम हमेशा अप्लाई करती हूँ। अगर आपके पास सीरम नहीं है तो आप नॉर्मल ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कोकोनट ऑयल हो गया, आलमंड ऑयल हो गया। सीरम अप्लाई करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहले तो ये आपको फ्रिज को कंट्रोल करेगा एंड आपके बालों को शाइनी एंड स्मूथ बनाएगा। बस आपको अपने सीरम को लेंथ में ही अप्लाई करना है, ना कि स्कैल्प पे। अब कई लोग गलती क्या करते हैं, बालों को सीधा रूट से कोम करने लगते हैं, तो ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। मैं कोम करते टाइम ना बालों को दो सेक्शन में डिवाइड कर लेती हूँ एंड अपनी फिंगर्स की हेल्प से ना उसे डिटैंगल करती हूँ। स्लोली स्लोली डिटैंगल करती हूँ। थोड़ा टाइम लगेगा बट ट्रस्ट मी, इससे बाल काफ़ी ज़्यादा कम झड़ते हैं। तो उसके बाद मैं कोई भी वुडन कोम यूज़ करती हूँ एंड अपने बालों को लेंथ नीचे से स्टार्ट करती हूँ कोम करना एंड फिर धीरे धीरे ऊपर की तरफ कोम करती हूँ, जिससे मेरे बाल काफ़ी अच्छे से सुलझ भी जाते हैं एंड झड़ते भी नहीं हैं। उसके बाद ना मैं स्कैल्प में कोम करती हूँ पाँच मिनट तक ताकि मेरा ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाए। देन उसके बाद अगर आप ये हेयर अप साइड डाउन करके कोम करते हो ना तो हेयर में आपके ब्लड का जो फ्लो है वो इंक्रीज़ हो जाता है, जिससे हेयर ग्रोथ को प्रमोट मिलता है बढ़ने में। और इस तरह से आप अपना हेयर वॉश भी कर सकते हो एंड Hair Oiling भी।
अगर आप प्लास्टिक कोम का यूज़ करते हैं तो इसे अभी फेंक दें और वुडन कोम का यूज़ करना स्टार्ट कर दें। ये हमारे स्कैल्प को प्रमोट करता है, हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करता है, हेयर फॉल को रिड्यूस करता है, डेंड्रफ को कंट्रोल करता है एंड एक शाइन भी ऐड करता है हमारे हेयर में।
तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं ऐसे बालों को बांध क्यों रही हूँ, तो मैं अभी ट्रिमिंग करने वाली हूँ। तो मैंने अपने बालों को ऐसे दो सेक्शन में डिवाइड किया है एंड इस क्रंची की हेल्प से मैंने उसे ऐसे बांध लिया है। बालों के जो एंड्स होते हैं वो हमारे सबसे वीकेस्ट पार्ट होते हैं, जिन्हें टाइम टू टाइम अगर ट्रिम नहीं किया जाए तो ये स्प्लिट एंड्स या फिर ब्रेक भी हो जाते हैं।
तो ये स्प्लिट एंड्स जो हमारे बालों के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं, इसीलिए ट्रिमिंग हमारे बालों को डैमेज से बचाता है एंड बालों को हेल्दी एंड हेयर ग्रोथ में प्रमोट करता है। बालों को टाई करने के लिए ऐसे स्क्रंचीज का यूज़ करें, ना कि रबर बैंड का। और इसके सिल्क मटेरियल की वजह से ये बालों को डैमेज भी नहीं करता है। ये बालों में बहुत जेंटली होता है और इसका स्मूथ मटेरियल रिड्यूस करता है फ्रिक्शन को, जिससे हमारे बालों में नॉट्स भी नहीं होते हैं।
हेयर को स्टाइल करते टाइम कुछ चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें। ऐसे बालों को बिल्कुल टाइट ना बांधें जिससे आपके बाल डैमेज हो सकते हैं एंड ये हेयर फॉल का एक रीज़न भी हो सकता है। इसकी बजाय आप ऐसे क्लिप का यूज़ कर सकते हैं जिससे आपके बाल डैमेज बिल्कुल नहीं होंगे एंड हेयर फॉल भी नहीं होगा।
अब हम दिन भर तो बालों की केयर करते हैं, लेकिन रात में हम कैसे भी सो जाते हैं। तो सोने से पहले कुछ ऐसी चीज़ें जो मैं ज़रूर करती हूँ जिससे मेरे बालों का जो टेक्सचर है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हुआ है। तो सोने से पहले ना मैं अपने बालों के एंड्स को मॉइस्चराइज़ करती हूँ। आप कोई भी नॉर्मल ऑयल लेके मॉइस्चराइज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे आलमंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ एंड बालों को दो सेक्शन में डिवाइड करके अच्छे से एंड को मॉइस्चराइज़ करूँगी, जिससे इन्हें एक्स्ट्रा बूस्ट मिलेगा एंड ये हेल्दी भी रहेंगे एंड स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। सेकेंड टिप जो है वो है हेयर ग्रोथ सीरम।
ये विश केयर की हेयर ग्रोथ सीरम है और इसमें है caffeine, biotin, plant keratin and rice water. और इसे मुझे यूज़ किए ट्वेंटी डेज़ ही हुए हैं, तो अभी मुझे ज़्यादा रिजल्ट तो नहीं नज़र आया है, लेकिन इसमें ये लिखा हुआ है कि आप one and half bottle finish करेंगे देन उसके बाद ही आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो मैं इसे कंटिन्यू रखूँगी एंड देन फिर उसके बाद आपको अपना थॉट जो भी है शेयर करूँगी कि ये यूज़ करना चाहिए कि नहीं। वैसे इसका रिव्यू काफ़ी अच्छा है एंड ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, तो आप भी अगर चाहो तो इसे यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। एंड इसे यूज़ करने के बाद मैं इसे दो तीन स्प्रे लेती हूँ एंड इसे जेंटली अपने हेयर में अप्लाई करती हूँ। जहाँ मुझे लगता है मेरे हेयर थिन है या बाल झड़ रहे हैं तो वहाँ मैं इसे अप्लाई करती हूँ एंड सर्कुलर मोशन में मसाज करती हूँ। या अगर आप ऐसा स्कैल्प मसाजर है तो वो भी ले सकते हो, या आपके पास नहीं है तो आप फिंगर से भी काम चला लो, वरना ये आपको अमेज़ोन या नाइका पे मिल जाएगा। एंड इससे भी ईजिली आप मसाज कर सकते हो, जिससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। और सच बताऊँ तो ये मेरा बेस्ट पार्ट है अपने HAIRCARE ROUTINE में, मैं इसे हर दिन फॉलो करती हूँ, मुझे ये काफ़ी पसंद आता है। एंड ये सब पूरा प्रोसेस हो जाने के बाद ना मैं अपने बालों को ना लूज़ ब्रेड बना लेती हूँ एंड उसके बाद ना मैं नॉर्मल कोई भी क्रंची से उसे टाई कर लेती हूँ। एंड ये काफ़ी इफ़ेक्ट करता है मेरे बालों को। मैं जब मैं सुबह उठती हूँ तो मेरे बाल बिल्कुल मैनेजेबल लेते हैं, झड़ते नहीं हैं, डैमेज नहीं होते हैं। तो ये टिप आप ज़रूर फॉलो करना, जिससे आपके भी बाल अच्छे होंगे। तो दैट्स इट, यही थी मेरी वीडियो। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना एंड SUBSCRIBE ज़रूर कर देना। I will see you in my next video. Bye.